दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों नागरिक शास्त्र यानी civics के Complete Revision श्रृंखला में इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे आगामी परीक्षाओं के लिए नागरिक शास्त्र के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को। इसमें हम स्वतंत्रता, समानता एवं अधिकार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कंटिन्यू करेंगे। दोस्तों ये प्रश्न TGT PGT LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों ये Complete Revision श्रृंखला है नागरिक शास्त्र की। इसमें अध्यापक भर्ती परीक्षाएँ जो हैं उसके अलावा जो विभिन्न लोक सेवा आयोगों में पहले सब्जेक्ट से संबंधित प्रश्न पूछे जाते थे उन प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। इसके अलावा इसमें नेट जेआरएफ, असिस्टेंट प्रोफेसर आदि से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। तो आइए शुरू करते हैं स्वतंत्रता, समानता और अधिकार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है आज की वीडियो का, निम्नांकित में से किसने समानता के वैधानिक आयाम को व्याख्यायित करने के लिए वैधानिक व्यक्तित्व की समानता की अवधारणा का प्रयोग किया है, आपको बताना है। तो आप जानते हैं दोस्तों अर्नेस्ट बार्कर। अर्नेस्ट बार्कर ने इक्वालिटी ऑफ लीगल पर्सनालिटी यानी समानता के वैधानिक आयाम को व्याख्यायित करने के लिए अर्नेस्ट बार्कर ने वैधानिक व्यक्तित्व की समानता का प्रयोग किया है। अगला प्रश्न, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कोट से सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, अधिकारों का आदर्शवादी सिद्धांत आप जानते हैं टी एच ग्रीन द्वारा। अधिकारों का नैसर्गिक सिद्धांत या प्राकृतिक सिद्धांत इसके प्रतिपादक जॉन लॉक हैं। अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत एडमंड बर्क से संबंधित है और अधिकारों का वैधानिक सिद्धांत जेरेमी बेंथम से। तो सही सुमेलन हो जाएगा चार तीन एक दो। देखिए चार तीन एक दो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, चार तीन एक दो। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, कौन इस विचार का अग्रणी है कि वितरणात्मक समानता को लोगों की सामर्थ्य समान करने से संबंधित होना चाहिए? ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार-बार परीक्षाओं में पूछा गया है। वितरणात्मक समानता को लोगों की सामर्थ्य समान करने से संबंधित होना चाहिए, ये प्रोफेसर ए के सेन यानी अमर्त्य सेन का कथन है। अमर्त्य सेन के अनुसार वितरणात्मक समानता को लोगों की सामर्थ्य समान करने से संबंधित होना चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है? देखिए, मतदान की स्वतंत्रता, विचरण की स्वतंत्रता, सरकार की नीतियों के आलोचना की स्वतंत्रता या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, विचरण की स्वतंत्रता या घूमने फिरने की स्वतंत्रता ये राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है। अगर हम राजनीतिक स्वतंत्रता की बात करें तो राजनीतिक स्वतंत्रता के अंतर्गत व्यक्ति को जो अधिकार होते हैं उसमें मतदान देने का अधिकार, निर्वाचित होने का अधिकार, उचित योग्यता होने पर सार्वजनिक पद प्राप्त करने का अधिकार और सरकार के कार्यों की आलोचना करने का अधिकार है। और आप जान लीजिए कि वितरण की, विचरण की स्वतंत्रता या घूमने फिरने की स्वतंत्रता ये नागरिक स्वतंत्रता के अंतर्गत शामिल है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नागरिक को काम करने का अधिकार है, उसे अस्तित्व के साधनों के अभिगमन से वंचित करने का आशय है उसे उस चीज से वंचित करना जो उसके व्यक्तित्व के विकास को संभव बनाती है। देखिए, बार्कर, जोड, लास्की या जे एस मिल, तो सही उत्तर है लास्की। दोस्तों, लास्की के अनुसार, लास्की का मानना है कि काम करने का अधिकार जीविकोपार्जन से संबंधित है जो कि व्यक्ति के अन्य अधिकारों का मूल है। और उनका कहना है, लास्की का मानना है कि लोगों को इस अधिकार से वंचित करने का तात्पर्य उसे उस चीज़ से वंचित करना है जो उसके व्यक्तित्व के विकास को जो है संभव बनाती है। तो दोस्तों, नागरिक को काम करने का अधिकार या काम पाने का अधिकार उसके जीविकोपार्जन से संबंधित है और ये लास्की का कथन है। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से इक्वालिटी शीर्षक की पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो सही उत्तर है आर एच टोनी। दोस्तों, इक्वालिटी शीर्षक से पुस्तक आर एच टोनी की है और आर एच टोनी एक आर्थिक इतिहासकार और समाज आलोचक थे। इनकी प्रमुख कृतियों में equality, religion and the rise of capitalism, the executive society और हिस्ट्री एंड सोसाइटी हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को आवागमन की स्वतंत्रता नहीं प्राप्त है तो उसे किस स्वतंत्रता से वंचित किया जा रहा है? तो आप जान लीजिए दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को आवागमन या निर्बाध जो है आवागमन की स्वतंत्रता नहीं है तो उसे आप जान लीजिए कि नागरिक स्वतंत्रता से वंचित किया जा रहा है। आवागमन की स्वतंत्रता देश में कहीं भी विचरण की और आवागमन की स्वतंत्रता नागरिक स्वतंत्रता से संबंधित है और नागरिकता एक विधिक धारणा है, आप जानते हैं, इसमें राज्य के द्वारा कुछ स्वतंत्रताओं के उपयोग की गारंटी दी जाती है और एक नागरिक के रूप में व्यक्ति उस राज्य के किसी भी क्षेत्र में निर्बाध रूप से आवागमन कर सकता है जिस राज्य का वो नागरिक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही समझा जाता है? देखिए, अधिकार व्यक्ति की शक्ति का दूसरा नाम है।
समाज के बिना भी अधिकारों का अस्तित्व संभव है, अधिकार ईश्वर की देन है, या अधिकार एक ऐसा दावा है जिसको समाज मान्यता देता है और राज्य लागू करता है। तो बिल्कुल ऑप्शन डी आपका अधिकारों के बारे में सही कथन है कि अधिकार व्यक्ति का वो दावा है जिसे समाज की मान्यता होती है और राज्य द्वारा इसे लागू किया जाता है। दोस्तों, अगर इस परिभाषा पर आप ध्यान दें तो अधिकार जो है इसके अंतर्गत व्यक्ति का दावा है, लेकिन हर दावा अधिकार नहीं होता है। ये वांछित है क्योंकि ऐसा दावा निस्वार्थी इच्छा के समान होना चाहिए और कोई ऐसी वस्तु हो जो सर्वजनीन रूप में लागू हो सके। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि नागरिक को कार्य करने का अधिकार है? देखिए, मिल, प्रूधो, कार्ल मार्क्स या हेरोल्ड लास्की। तो सही उत्तर है हेरोल्ड लास्की। नागरिक को कार्य करने का अधिकार, ये कथन लास्की का है। कार्य करने का अधिकार आजीविका के साधन से जुड़ा हुआ है जो कि व्यक्ति के जीवित रहने और विकास के लिए जरूरी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, टी एच ग्रीन स्वतंत्रता को किस रूप में व्याख्यायित करते हैं? बताइए, नियंत्रण का अभाव, कुछ भी करने की मनमानी, विधि का अभाव या करने योग्य कार्य को करने की क्षमता। तो बिल्कुल सही ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, ग्रीन सकारात्मक स्वतंत्रता के पक्षधर हैं। वो करने योग्य काम की क्षमता को स्वतंत्रता के रूप में परिभाषित करते हैं। दोस्तों, ग्रीन कहते हैं कि स्वतंत्रता एक सकारात्मक वस्तु है जिसका अर्थ ऐसे कार्य करने या ऐसी सुविधा के उपभोग करने की स्वतंत्रता है जो करने या उपभोग करने योग्य है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये मान्यता की समानता के पर्याप्त अवसर सभी मनुष्यों को मिलने चाहिए किस सिद्धांत से संबंधित है? तो देखिए, समानता का उदारवादी, वैधानिक, मार्क्सवादी या नैसर्गिक सिद्धांत कौन सा सही होगा? तो दोस्तों, समानता के पर्याप्त अवसर सभी मनुष्यों को मिलने चाहिए, ये समानता के उदारवादी सिद्धांत से संबंधित है। अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन और कारण से संबंधित ये प्रश्न है और इसमें आपको सही उत्तर देना है। पहला प्रश्न, पहला जो है कथन है कि समानता से अभिप्राय समान व्यवहार से नहीं है। कारण है कि मनुष्य आवश्यकताओं, सामर्थ्य और इच्छाओं में विषम है। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा ए। ए और आर दोनों सही हैं और आर यानी कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। दोस्तों, समानता से अभिप्राय समान व्यवहार से नहीं होता है, मनुष्य आवश्यकताओं, सामर्थ्य और इच्छाओं में विषम होता है, इसीलिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक ने प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन नहीं किया है? बताइए, मिल्टन, वाल्टेयर, टॉमस पेन या सिजविक? तो सही उत्तर है सिजविक। दोस्तों, सिजविक ने प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन नहीं किया है, बल्कि Hobbes, Locke, Rousseau, Milton, Voltaire, Thomas Paine, Herbert Spencer, Blackstone आदि विद्वानों ने दोस्तों प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन किया है। सामाजिक समझौता सिद्धांत के प्रतिपादक इस सिद्धांत के सबसे बड़े समर्थक रहे हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, ये कथन इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि ये कथन किसका है कि प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत बकवास है। तो बताइए, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत बकवास है, इस कथन को कहने वाले विचारक कौन हैं? तो सही उत्तर है बेंथम। दोस्तों, ये कथन बेंथम का है और अपने उपयोगितावादी दृष्टिकोण के कारण बेंथम प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत में विश्वास नहीं करते हैं और न ही उसके अस्तित्व को स्वीकार करते हैं। बेंथम ने प्राकृतिक शब्द को एक भ्रामक और उलझन में डालने वाला शब्द माना है, इसलिए प्राकृतिक कानून और प्राकृतिक अधिकारों को व्यर्थ का मूर्खतापूर्ण बकवास कहता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नांकित में से किसने स्वतंत्रता को मनुष्य द्वारा अपने सहयोगियों के उत्पीड़न के अभाव के रूप में परिभाषित किया है? Milton Friedman, Isaiah Berlin, Robert Nozick या अर्नेस्ट बार्कर? तो सही उत्तर है मिल्टन फ्रीडमैन। दोस्तों, अमेरिकी अर्थशास्त्रवेत्ता मिल्टन फ्रीडमैन ने राजनीतिक चिंतन के क्षेत्र में अहस्तक्षेप मूलक उदारवाद का समर्थन किया है। फ्रीडमैन के अनुसार राजनीतिक स्वतंत्रता दोस्तों, इसका अर्थ है किसी मनुष्य को उसके सहगामी या सहचर से किसी तरह बाध्य न कर सके। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन स्वतंत्रता को सनकीपन और चारित्रिक विषमता की हद तक न्यायोचित ठहराता है? लास्की, लॉक, मैकियावेली या मिल? तो सही उत्तर है जे एस मिल। दोस्तों, जे एस मिल जिस स्वतंत्रता का समर्थन करता है उसका व्यापक स्वरूप क्या है? संपूर्ण मानव जीवन और उसके अधिकार हैं। उसकी पुस्तक है ऑन लिबर्टी। उसमें उसने लिखा है कि 10 व्यक्तियों में से यदि 9 सामान्य बुद्धि के हैं, एक व्यक्ति सनकी भी है, तो उसे स्वतंत्रता प्राप्त होना चाहिए, क्योंकि 10वां व्यक्ति समाज के लिए इतना उपयोगी हो सकता है जितना कि 9 व्यक्ति सम्मिलित रूप से नहीं हो सकते हैं। तो इसी आधार पर कहा जाता है कि मिल स्वतंत्रता को सनकीपन और चारित्रिक विषमता की हद तक न्यायोचित ठहराता है। अगला प्रश्न है, खोखली स्वतंत्रता और अमूर्त व्यक्ति का पैगंबर किसे माना जाता है? तो उत्तर है दोस्तों मिल को। देखिए, मिल यानी जे एस मिल को खोखली स्वतंत्रता का पैगंबर माना जाता है। स्टुअर्ट मिल जो कि जेम्स मिल के पुत्र हैं, उन्होंने स्वसंबंधी कार्य और पर संबंधी कार्यों के आधार पर स्वतंत्रता का विभाजन करते हुए नकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थन किया और इस संदर्भ में जे एस मिल की आलोचना करते हुए अर्नेस्ट बार्कर कहते हैं कि मिल हमें खोखली स्वतंत्रता और काल्पनिक व्यक्ति का पैगंबर लगता है। तो इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से मिल ऑप्शन में नहीं है, इसलिए उपर्युक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन डी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन एक सामाजिक अधिकार नहीं है? देखिए, शिक्षा का अधिकार, समानता का अधिकार, जीवन का अधिकार या मत देने का अधिकार। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, मत देने का अधिकार। दोस्तों ये सामाजिक अधिकार नहीं है। अगर आप देखें तो शिक्षा का अधिकार, समानता का और जीवन के अधिकार आदि सामाजिक अधिकार हैं और मत देने का अधिकार वैधानिक अधिकार है। उच्चतम न्यायालय ने चंद्रन कुमार सरकार बनाम मुख्य चुनाव आयुक्त के बाद में ये अभी निर्धारित किया है कि मतदान का अधिकार एक सिविल अधिकार नहीं बल्कि लीगल राइट है, जो कि विधि द्वारा निर्मित परिसीमा के अधीन है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, स्वतंत्रता और समानता दोनों लोकतंत्र के आधार स्तंभ हैं, दोनों का संबंध व्यक्ति के सर्वांगीण विकास से है। तो ये कथन और कारण से संबंधित है। स्वतंत्रता और समानता दोनों ही लोकतंत्र के आधार स्तंभ हैं क्योंकि दोनों का संबंध व्यक्ति के सर्वांगीण विकास से है। तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है आपको बताना है। देखिए, संक्षिप्त राज्य अधिकारों को निर्मित नहीं बल्कि मान्य करता है, लास्की। दूसरा है कि राज्य द्वारा मान्य मांगे ही अधिकार हैं, बेंथम। तीसरा है कि अधिकार राज्य द्वारा मान्य और प्रभावी की गई मांग है, बोसांके। चौथा है अधिकार इस तथ्य से उत्पन्न होते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, गिलक्रिस्ट। तो इसमें सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, अधिकार राज्य द्वारा मान्य और प्रभावी की गई मांग है, ये कथन बोसांके का है। अगर इस प्रश्न की आप व्याख्या देखेंगे तो इसमें आपको स्पष्ट होगा कि अधिकार मनुष्य के जीवन की वो अनिवार्य परिस्थितियां हैं जो विकास के लिए आवश्यक हैं। और दोस्तों ये व्यक्ति की वो मांग है, इसका वो हक है जिसे समाज राज्य कानून मान्यता देते हैं और उसकी रक्षा करते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, समाज के विरुद्ध अधिकार परस्पर विरोधी अभिव्यक्ति हैं, ये कथन किसका है? बेंथम, मिल, ग्रीन या कांट? तो सही उत्तर है ग्रीन का। दोस्तों ग्रीन जो है लाक द्वारा प्रतिपादित प्राकृतिक अधिकारों के विचार को स्वीकार नहीं करता है और लाक के विरुद्ध वो ये मानता है कि अधिकारों का अस्तित्व समाज में ही संभव है, प्राकृतिक अवस्था में नहीं। जबकि समाज का अस्तित्व ही नहीं था तो ऐसी अवस्था में अधिकारों का अस्तित्व नहीं हो सकता है। ग्रीन अपनी इस मान्यता को स्पष्ट करते हुए कहता है कि किसी भी व्यक्ति को, देखिए, किसी भी व्यक्ति को समाज कल्याण को महत्वपूर्ण मानने वाले समाज का सदस्य होने के नाते प्राप्त अधिकारों के अतिरिक्त कोई दूसरे अधिकार प्राप्त नहीं है और प्राकृतिक अधिकार यानी प्राकृतिक स्थिति समाज की स्थिति नहीं है। समाज के सदस्यों के सार्वजनिक कल्याण की भावना के अभाव में अधिकार हो ही नहीं सकते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारों का सबसे पुराना सिद्धांत है? तो इसमें ऑप्शन बताने की आवश्यकता नहीं है। प्राकृतिक अधिकार या नैसर्गिक अधिकारों का सिद्धांत, ये अधिकारों का सबसे पुराना सिद्धांत है। इस सिद्धांत में ये माना जाता है कि मनुष्य अपने जन्म से प्रमुख अधिकारों को साथ लाते हैं जिन्हें छीना नहीं जा सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता और समानता का सर्वश्रेष्ठ समन्वय संभव और व्यवहारिक है किस प्रकार की व्यवस्था में? तो आप जानते हैं दोस्तों, लोकतांत्रिक समाजवादी व्यवस्था के अंतर्गत स्वतंत्रता और समानता का सर्वश्रेष्ठ समन्वय संभव है। अगला प्रश्न है कि यह विचार कि न्याय और समानता में घनिष्ठ संबंध है, किस जो है किस वादियों ने या किस प्रकार के विचारकों ने प्रस्तुत किया है? न्याय और समानता में घनिष्ठ संबंध है, ये विचार किसने प्रस्तुत किया है? तो सही उत्तर है न्याय और समानता घनिष्ठ रूप से संबंधित हैं, ये विचार समाजवादियों द्वारा दिया गया है। व्यक्तिवाद और पूंजीवाद के विपरीत व्यवस्था समाजवाद है। इसके अंतर्गत व्यक्ति की अपेक्षा समाज पर अधिक बल दिया जाता है और इसका आदर्श है समाज में समानता उत्पन्न करना। और समाजवाद दोस्तों सभी प्रकार के शोषण का अंत करना चाहता है। समाज का उत्पादन के साधनों पर स्वामित्व होगा, वितरण व्यवस्था भी समाज द्वारा होगी और यथासंभव आर्थिक समानता होगी तथा सभी को सामाजिक न्याय प्राप्त होगा। समाजवादियों के विचार न्याय और समानता से घनिष्ठ रूप से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निसंदेह समानता में निश्चित रूप से समानीकरण प्रक्रिया का विचार निहित है, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है ये लास्की का कथन है। दोस्तों लास्की की पुस्तक है ए ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स। इसमें वो कहता है कि निसंदेह मौलिक रूप में समानता का निहितार्थ समतल करने या समानीकरण की प्रक्रिया है। इसका अर्थ है कि समाज में किसी व्यक्ति का स्थान ऐसा न हो कि वह अपने पड़ोसी से इस सीमा तक ऊंचा हो जाए कि उसका पड़ोसी अपनी नागरिकता खो बैठे। अगला प्रश्न है दोस्तों, अन्याय का जन्म वहाँ होता है जहाँ समान लोगों के साथ सम, असमान व्यवहार किया जाता है और इसी तरह जब असमानों के साथ समान व्यवहार किया जाता है, ये कथन किसका है? प्लेटो, अरस्तु, सिसरो या सीनेका? तो सही उत्तर है अरस्तु। दोस्तों वितरणात्मक न्याय का सरोकार सम्मान या धन संपदा के वितरण से है और ये विधायक के विचार क्षेत्र में आता है। इसका मूल सिद्धांत ये है समान लोगों के साथ समान व्यवहार। अरस्तु का मामला था कि इस मामले में प्रचलित मान्यताओं और प्रथाओं में जो प्रथागत कानून है उसका सहारा लेना अधिक उपयुक्त है। अन्याय का जन्म वहाँ होता है जहाँ समान लोगों के साथ असमान व्यवहार किया जाता है। तो समान लोगों के साथ समान व्यवहार और असमान लोगों के साथ असमान व्यवहार अरस्तु की दृष्टि में न्याय है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बिना कुछ समानता के स्वतंत्रता खोखली होगी और स्वतंत्रता के बिना समानता निरर्थक होगी, ये कथन किसका है? लास्की, जोड, पोलार्ड या डायसी? तो सही उत्तर है लास्की। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है दोस्तों। लास्की द्वारा उदारवाद और समाजवाद में समन्वय स्थापित करते हुए स्वतंत्रता और समानता के मध्य समन्वय का या संतुलन का प्रयास किया गया है। लास्की स्वतंत्रता और समानता को एक दूसरे का पूरक मानते हैं और इसीलिए उन्होंने कहा है कि बिना समानता के स्वतंत्रता खोखली होगी और स्वतंत्रता के बिना समानता निरर्थक होगी। अगला प्रश्न है दोस्तों, वितरणात्मक न्याय के सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया है? तो आप जानते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस का सिद्धांत अरस्तु के द्वारा किया गया है और इसमें ये माना जाता है कि वितरणात्मक न्याय का अर्थ राज्य की ओर से अपने पद, उपाधियों और पुरस्कारों का वितरण नागरिकों की योग्यता तथा गुण के अनुपात में किया जाना चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, आनुपातिक समानता। देखिए, प्रोपोर्शनल इक्वालिटी के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो बिल्कुल सही उत्तर ऑप्शन ए होगा, अरस्तु ने। दोस्तों, अरस्तु आनुपातिक समानता को एक न्यायोचित व्यवस्था मानते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आनुपातिक समानता के सिद्धांत का प्रतिपादन अरस्तु द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन अधिकारों के बारे में सही नहीं है? वे मात्र व्यक्तित्व को समृद्ध बनाते हैं, वे सामाजिक एकता को बढ़ावा देते हैं, वे सामूहिक प्रगति को बढ़ाते हैं और वे समाज से स्वतंत्र हैं। तो दोस्तों, अधिकार जो हैं वो समाज से स्वतंत्र नहीं होते हैं, इसलिए ऑप्शन डी आपका गलत हो जाएगा, सही नहीं होगा। अधिकार समाज से स्वतंत्र नहीं हो सकते हैं। अधिकार शब्द की समुचित परिभाषा में तीन तत्व शामिल होते हैं। अगर आप देखें तो इसमें व्यक्ति का दावा है और प्रत्येक दावा अधिकार नहीं हो सकता। व्यक्ति के ऐसे दावे को सामाजिक मान्यता होनी चाहिए और इन दावों को राज्य से मान्यता यानी स्वीकृति होनी चाहिए। अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप में से हमारे बहुत सारे साथी जानते भी होंगे। कौन आत्मरक्षा को व्यक्ति का मूल अधिकार मानता है? बताइए। मार्क्स, रूसो, लॉक या हॉब्स? तो सही उत्तर है हॉब्स। दोस्तों, हॉब्स जो है आत्मरक्षा को व्यक्ति का मूल अधिकार मानता है। हॉब्स के जो समझौता होता है उसमें व्यक्तियों ने अपने सभी अधिकार लेवायथन को प्रदान कर दिया, लेकिन वो कहता है कि अगर संप्रभु व्यक्ति को अपने आप को मारने, अंग भंग करने, आक्रमणकारी का विरोध न करने, वायु, औषध या जीवनदायी अन्य किसी वस्तु का प्रयोग न करने की आज्ञा देता हो, ऐसी स्थिति में व्यक्ति राजाज्ञा की अवहेलना कर सकता है। इस प्रकार हॉब्स के अनुसार मनुष्य अपने जीवन की रक्षा का प्राकृतिक अधिकार समझौते के बाद भी सुरक्षित रखता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने समानता के विधिक आयाम की व्याख्या करने के लिए विधिक व्यक्तित्व की समानता की अवधारणा का प्रयोग किया है? तो सही उत्तर अर्नेस्ट बार्कर हो जाएगा। ये प्रश्न अभी अभी हाल में आपने हल किया है। अर्नेस्ट बार्कर ने विधिक व्यक्तित्व की समानता की अवधारणा का प्रतिपादन किया है। अगला प्रश्न है, किस सिद्धांत के अंतर्गत ये माना गया है कि अधिकार किसी समाज की प्रथाओं और परंपराओं का परिष्कृत रूप है? तो देखिए, अधिकारों का विधिक सिद्धांत, अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत या अधिकारों का प्रत्ययवादी या आदर्शवादी सिद्धांत। तो सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत। दोस्तों, अधिकार किसी समाज की प्रथाओं या परंपराओं का परिष्कृत रूप है, ये अधिकारों के ऐतिहासिक सिद्धांत की मान्यता है। और इस सिद्धांत के प्रमुख प्रतिपादकों में, समर्थकों में एडमंड बर्क, हीगल और ब्रैडले शामिल हैं। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है, प्रत्येक राज्य को उसके द्वारा प्रदत्त अधिकारों से जाना जाता है। कारण है कि अधिकार जीवन या सामाजिक जीवन की वे दशाएँ हैं जिनके बिना कोई मनुष्य अपना सर्वोत्कृष्ट विकास नहीं कर सकता। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है, क्योंकि दोस्तों प्रत्येक राज्य उसके द्वारा प्रदत्त अधिकारों से जाना जाता है, क्योंकि अधिकार व्यक्ति के वे दावे होते हैं जिसे समाज मान्यता देता है और राज्य लागू करता है। तो इस दृष्टि से इसमें ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न भी कथन और कारण से संबंधित है। इसमें देखिए, कथन है सत्रहवीं शताब्दी के मध्य से मानव समाज उल्लेखनीय रूप से समानता की दिशा में आगे बढ़ा। कारण है कि पुनर्जागरण और धर्म सुधार आंदोलनों ने धर्म गुरुओं और कुलीन वर्ग के विधिक विशेषाधिकारों के विरुद्ध जोरदार आवाज उठाई है। तो सही उत्तर हो जाएगा ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अधिकारों के वैधानिक सिद्धांत का समर्थन करने का श्रेय किसे जाता है? देखिए, लॉक को, ऑस्टिन को, बेंथम को या ग्रोसियस को। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑस्टिन भी सही होगा और बेंथम भी सही होगा। तो इसमें से इस प्रश्न को स्टार कर रहे हैं क्योंकि अधिकारों के वैधानिक सिद्धांत का समर्थन ऑस्टिन और बेंथम दोनों ही विचारकों ने किया है। और कानूनी अधिकारों के सिद्धांत में जो है अधिकारों की उद्भावना या अधिकारों की उत्पत्ति राज्य से हुई है। जब तक राज्य किसी अधिकार को मान्यता नहीं देता है तब तक किसी अधिकार को मान्यता, तब तक कोई भी अधिकार वास्तव में अधिकार नहीं कहा जा सकता है।
अगले प्रश्न पर चलते हैं, निम्नलिखित में से व्यक्तिगत स्वतंत्रता का प्रबल समर्थक कौन है? देखिए, रूसो, मॉन्टेस्क्यू, मिल या ग्रीन। तो सही उत्तर है व्यक्तिगत स्वतंत्रता जो इंडिविजुअल लिबर्टी है, मिल सबसे बड़ा समर्थक है और इसकी पुस्तक, महत्वपूर्ण पुस्तक ऑन लिबर्टी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिना प्रतिनिधित्व के कर नहीं, ये नारा क्या इंगित करता है? नागरिक स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता या प्राकृतिक स्वतंत्रता? तो सही उत्तर है ये नारा no no tax without representation, यानी बिना प्रतिनिधित्व के कर नहीं, ये राजनीतिक स्वतंत्रता की बात करता है। दोस्तों, राजनीतिक स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए 1765 में अमेरिका के निवासियों ने इंग्लैंड की औपनिवेशिक सरकार के विरुद्ध बिना प्रतिनिधित्व के कर नहीं का नारा लगाया और 13 अमेरिकी राज्यों ने कालांतर में गठबंधन बनाकर ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंका और अपनी स्वतंत्रता प्राप्त की। अगला प्रश्न दोस्तों कथन और कारण से संबंधित है। कथन है स्वतंत्रता की मार्क्सवादी धारणा स्वतंत्रता की उदारवादी व्यक्तिवादी धारणा से भिन्न है। कारण है कि मार्क्सवादी धारणा के अनुसार स्वतंत्रता ऐसी चीज नहीं है जिसका उपभोग व्यक्ति एकांत में कर सके। तो बिल्कुल सही उत्तर है दोस्तों, ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। मार्क्सवादी धारणा के अनुसार स्वतंत्रता का अर्थ है राज्य में एक वर्ग के शासन को बदलकर पूरे समाज को शासन के अधीन लाना, और स्वतंत्रता ऐसी स्थिति नहीं है जिसमें व्यक्ति को अकेला छोड़ दिया जाए। समाज से कटा हुआ व्यक्ति स्वतंत्रता का उपभोग नहीं कर सकता, ऐसा मार्क्सवादियों की मान्यता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस संकल्पना की आलोचना स्वतंत्रता के विरोधाभास के रूप में की गई है? प्लेटो का जस्टिस, लॉक का गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट, रूसो का जनरल विल या रॉल्स का डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस। इसमें से आपको बताना है किस संकल्पना की आलोचना स्वतंत्रता के विरोधाभास के रूप में की गई है। तो सही उत्तर है रूसो के सामान्य इच्छा का। दोस्तों, रूसो की सामान्य इच्छा जो है इसमें हाब्स और लॉक की विशेषताओं का प्रभाव है। एक और सामान्य इच्छा को बाध्यकारी बनाकर रूसो ने सर्वाधिकारवाद का मार्ग प्रशस्त किया है। दूसरी ओर इच्छा को सबकी इच्छाओं का प्रतिनिधि बनाकर लोकतांत्रिक भावना का परिचय दिया है और स्वतंत्रता का मार्ग प्रशस्त किया है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। देखिए, कथन है कि नॉजिक स्वेच्छावादी था और कारण है कि नॉजिक ने व्यक्तिगत स्वतंत्रता और यथोचित संपत्ति का समर्थन किया है। तो दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। नॉजिक एक स्वेच्छावादी विचारक था, उसने व्यक्तिगत स्वतंत्रता और यथोचित संपत्ति का समर्थन किया है और उसके अनुसार, नॉजिक के अनुसार सर्वप्रमुख मानव अधिकार संपत्ति का अधिकार है।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। नैसर्गिक अधिकारों के सिद्धांत की एक आलोचना क्या है? तो देखिए, नैसर्गिक अधिकारों के सिद्धांत की एक आलोचना ये है कि इस अधिकार के या प्राकृतिक अधिकारों के समर्थक ये मानते हैं कि समाज के पूर्व में अधिकार मौजूद थे और हालांकि समाज से पूर्व और समाज से इतर किसी भी प्रकार के अधिकारों का कोई महत्व नहीं है, लेकिन आदर्शवादी विचारक दोस्तों लॉक ने जो है उदारवादी विचारक लॉक ने इस प्रकार की मान्यता रखी कि समाज में पूर्व अधिकार मौजूद थे, लेकिन आदर्शवादी विचारक टी एच ग्रीन ने इस मान्यता को स्वविरोधी कहकर ठुकरा दिया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक अधिकार भारत में सिविल सेवक को उपलब्ध नहीं है? देखिए, राजनीतिक विचार व्यक्त करना, राजनीतिक आंदोलन को समर्थन देना, राजनीतिक दल को वित्तीय योगदान देना और राजकीय तथा राष्ट्रीय चुनाव में मतदान करना। तो इसमें आप देख सकते हैं प्रथम तीन यानी एक दो तीन दोस्तों ये राजनीतिक अधिकार भारत में सिविल सेवकों को उपलब्ध नहीं है। केवल ऑप्शन, केवल चौथा अधिकार राजकीय और राष्ट्रीय चुनाव में मतदान करना, यही केवल जो है सिविल सेवकों को उपलब्ध है। भारत में सिविल सेवक को राजकीय और राष्ट्रीय चुनाव में मतदान करने का अधिकार तो है, लेकिन राजनीतिक विचार व्यक्त करने, राजनीतिक आंदोलन को समर्थन देने, राजनीतिक दल को वित्तीय योगदान करने का अधिकार प्राप्त नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूचना के अधिकार को प्रवर्तित करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा था? तो याद रखिएगा, राइट टू इंफॉर्मेशन स्वीडन द्वारा सबसे पहली बार प्रवर्तित किया गया था। और दोस्तों स्वीडन ने सत्रह सौ छाछठ में अपने नागरिकों को सूचना की स्वतंत्रता प्रदान की थी। भारत में सूचना पाने का अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच, सूचना की स्वतंत्रता अधिनियम दो हज़ार दो के स्थान पर लाया गया और सूचना का अधिकार कानून की जिम्मेदारी तय करेगा और इसका निर्वहन न करने वाले को कड़ी सजा दी जाएगी। अगला प्रश्न है, मानव अधिकारों की दूसरी पीढ़ी में निम्नलिखित में से किस अधिकार को शामिल नहीं किया गया है, आपको बताना है। इसमें आपको बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए, ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। इसमें आपसे पूछा गया है कि मानव अधिकारों की दूसरी पीढ़ी में निम्नलिखित में से किस अधिकार को शामिल नहीं किया गया है। तो देखिए, शिक्षा का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, उत्पीड़न और दासता से मुक्ति का अधिकार या फिर आवास का अधिकार। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, उत्पीड़न और दासता से मुक्ति का अधिकार। ये मानव अधिकारों की दूसरी पीढ़ी में इसे शामिल नहीं किया गया है। दोस्तों पहली पीढ़ी के मानवाधिकार जो थे वो सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान आए, अमेरिकी और फ्रांसीसी क्रांतियों से प्रभावित थे, जिसमें अनेक राजनीतिक, कानूनी और नागरिक अधिकार शामिल थे। समानता, उत्पीड़न और दासता से मुक्ति, महिलाओं के लिए मतदान का अधिकार, जबकि शिक्षा, स्वास्थ्य और आवास का अधिकार दूसरी पीढ़ी के अधिकारों में शामिल है।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, अधिकारों के विधिक सिद्धांत की मान्यता क्या है? तो बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा दोस्तों, अधिकारों का कानूनी या विधिक सिद्धांत ये मानता है कि अधिकार राज्य की कृति हैं। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। और अधिकारों के विधिक सिद्धांत के अंतर्गत ये माना जाता है कि जब तक राज्य किसी अधिकार को मान्यता नहीं देता तब तक उसे किसी भी अधिकार, किसी भी रूप में अधिकार नहीं कहा जा सकता। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता से मेरा अभिप्राय एक ऐसे वातावरण का चाव भरा अभिरक्षण है जिसमें सभी मनुष्यों को अपनी सर्वश्रेष्ठ विशेषताओं को मुखरित करने का अवसर प्राप्त हो सके। एच जे लास्की निम्नलिखित में से कौन एक उपर्युक्त कथन में निहित विचार की अभिव्यक्ति करता है? तो सही उत्तर इस प्रश्न का होगा कि स्वतंत्रता मानव व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक परिस्थितियों का अनुरक्षण है। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, लास्की लास्की स्वतंत्रता मानव व्यक्तित्व के विकास के लिए परम आवश्यक मानते हैं और उनका कहना है कि स्वतंत्रता मानव व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक परिस्थितियों का अनुरक्षण है और लास्की के अनुसार स्वतंत्रता वो शक्ति है जिसके द्वारा व्यक्ति बिना किसी बाह्य बाधा के अपने जीवन के विकास के तरीके को चुनता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता की अवधारणा घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई है किससे? फांसीवाद, व्यक्तिवाद, श्रेणी समाजवाद या मार्क्सवाद? तो सही उत्तर है व्यक्तिवाद से। आप जान लीजिए कि स्वतंत्रता की अवधारणा विशेष रूप से व्यक्तिवाद से संबंधित है और इसमें माना जाता है कि स्वतंत्रता या व्यक्ति की स्वतंत्रता राज्य की सत्ता परस्पर विरोधी हैं, इसलिए उनका मानना है कि वही शासन सर्वोत्तम है जो न्यूनतम शासन करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित है? प्रत्येक राज्य की पहचान उसके द्वारा पोषित अधिकारों से होती है, सही नहीं है। लाक नहीं, इसके कथन, लाक का कथन नहीं है। राज्य अधिकारों का सृजन नहीं करता बल्कि अधिकारों को मान्यता देता है, बेंथम, ये भी सही नहीं है। अधिकार इच्छा संतुष्टि की शक्ति है, हाब्स, ये सही है। और अधिकार इस तथ्य से जनित हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, ये सही नहीं है। तो सही सुमेलन अगर जो आप देखेंगे तो प्रत्येक राज्य की पहचान उसके द्वारा पोषित अधिकारों से होती है, लास्की का कथन है। आप देख लीजिए, इस प्रश्न को आप देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। प्रत्येक राज्य की पहचान उसके द्वारा पोषित अधिकारों से होती है, लास्की का कथन है। राज्य अधिकारों का सृजन नहीं करता बल्कि अधिकारों को मान्यता देता है, नॉर्मन वाइल्ड का कथन है। अधिकार इच्छा संतुष्टि की शक्ति है, हाब्स का कथन है। और अधिकार इस तथ्य में जनित हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, ये गिलक्राइस्ट का कथन है।
अगला प्रश्न देखिए, इसी पेपर में दोहरा रहा है कि न्याय तथा समानता में घनिष्ठ संबंध है, ये विचार किसका है? तो उत्तर है दोस्तों समाजवादियों का। दोस्तों समाजवादी जो है समानता पर विशेष बल देते हैं और न्याय तथा समानता में घनिष्ठ संबंध समाजवादियों का मुख्य विचार है। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता और समानता का सर्वश्रेष्ठ सामंजस्य प्राप्त करना किस व्यवस्था में संभव है? तो उत्तर है लोकतांत्रिक समाजवादी व्यवस्था में दोस्तों स्वतंत्रता और समानता का सर्वश्रेष्ठ समन्वय हो सकता है। और लोकतांत्रिक समाजवाद में व्यक्ति की स्वतंत्रता को महत्व दिया जाता है और साथ ही साथ समानता पर भी विशेष ध्यान राज्य द्वारा दिया जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि यदि स्वतंत्रता और विधि में संघर्ष नहीं होगा तो स्वतंत्रता स्वयं अपने से संघर्ष करने लगेगी? देखिए, ये भी प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये कथन किसका है कि यदि स्वतंत्रता और विधि में संघर्ष नहीं होगा तो स्वतंत्रता स्वयं अपने से संघर्ष करने लगेगी, ये कथन किसका है आपको बताना है। तो देखिए, सही उत्तर है ये बार्कर का कथन है, अर्नेस्ट बार्कर का। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षाओं में बार-बार आया है। यदि स्वतंत्रता और विधि में संघर्ष नहीं होगा तो स्वतंत्रता स्वयं अपने से संघर्ष करने लगेगी, बार्कर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने समानता के वैधानिक आयाम को व्याख्यायित करने के लिए वैधानिक व्यक्तित्व की समानता का सिद्धांत दिया है? तो अर्नेस्ट बार्कर ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नांकित में से किसने स्वतंत्रता को स्व आरोपित कर्तव्य भाव के परमादेश के अनुपालन के रूप में परिभाषित किया है? तो सही उत्तर है इमैनुअल कांट ने। दोस्तों ये प्रश्न भी बार-बार परीक्षाओं में आया है। स्वतंत्रता को स्व आरोपित कर्तव्य भाव के परमादेश के अनुपालन के रूप में इमैनुअल कांट ने जो है प्रतिपादित किया है। अगला प्रश्न दोस्तों पूछा गया है कि समानता के मुख्य लक्षण कौन से हैं, आपको बताना है। समानता के मुख्य लक्षण आपसे पूछे गए हैं कि कौन से हैं। पहला तो है विशेषाधिकारों का अभाव, बिल्कुल सही। सभी व्यक्तियों को अपनी क्रियात्मक शक्तियों के विकास के अवसर, सही है। जाति, धर्म, रंग आदि के आधार पर कोई भेदभाव न करना, संसाधनों और संपत्ति का समान वितरण, तो ये आपका सही नहीं है। संसाधनों और संपत्ति का समान वितरण समानता के मुख्य लक्षणों में नहीं है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों संसाधन और संपत्ति का समान वितरण समानता के लक्षणों में नहीं आएगा, जबकि एक, दो, तीन आपके सही जो हैं उत्तर हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन है कि प्रत्येक राज्य को उसके अधिकारों की व्यवस्था से जाना जाता है। कथन कारण है कि अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं दोस्तों जिनके बिना कोई मनुष्य अपना सर्वोत्तम विकास नहीं कर सकता है। तो दोनों ही कथन सही हैं, लेकिन दोस्तों दोनों ही कथन सही हैं और इसमें आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन से राजनीतिक वैज्ञानिक ने स्वतंत्रता की अवधारणा को सकारात्मक और नकारात्मक स्वतंत्रता दो घटकों में विभाजित किया है? तो ये हैं आइजिया बर्लिन। दोस्तों आइजिया बर्लिन की पुस्तक है टू कॉन्सेप्ट्स ऑफ लिबर्टी। इसमें उसने सकारात्मक और नकारात्मक नामक दो स्वतंत्रताओं को बात किया है। उनका कहना है कि राज्य का कार्य केवल नकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा करना है, यानी बंधनों का हटाना। सकारात्मक स्वतंत्रता व्यक्ति का निजी मामला है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नकारात्मक और सकारात्मक अधिकार के बारे में कौन सा सही है? तो देखिए, नकारात्मक अधिकार अधिकार नहीं होते, जबकि सकारात्मक अधिकार अधिकार होते हैं। ये आपका सही कथन है। ये सही कथन ये नहीं है, लेकिन आप देखेंगे कि नकारात्मक अधिकारों में गैर हस्तक्षेप शामिल होता है, जबकि सकारात्मक अधिकारों में कर्तव्य शामिल होते हैं। ऑप्शन ई आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों नकारात्मक अधिकार में गैर हस्तक्षेप का भाव शामिल है, जबकि सकारात्मक अधिकार में कर्तव्य भी शामिल होते हैं, इसलिए इसका दायरा बढ़ जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अधिकारों पर बर्क पेन, बर्क मतलब एडमंड बर्क और टॉमस पेन विवाद केंद्रित नहीं था किस पर, बताइए। तो दोस्तों अधिकारों के आर्थिक या राजनीतिक होने पर एडमंड बर्क और टॉमस पेन का विवाद केंद्रित नहीं था, जबकि अधिकारों के संदर्भगत या सार्वभौमिक होने पर, वास्तविक या काल्पनिक होने पर, ऐतिहासिक या प्राकृतिक होने पर दोनों विचारकों के विवाद जो हैं एक दूसरे से संबंधित थे, लेकिन इसमें अधिकारों के आर्थिक या राजनीतिक होने का विवाद शामिल नहीं था। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता के मार्क्सवादी संकल्पना के अनुरूप क्या है? देखिए, विच्छिन्नता का अंत, मानवीय रचनाधर्मिता की अभिव्यक्ति, विचारधारा की प्रतिनिष्ठा या आत्मसिद्धि। तो आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों कौन सा, एक, दो और चार। देखिए एक, दो और चार, इसमें विचारधारा के प्रति निष्ठा स्वतंत्रता के मार्क्सवादी संकल्पना में शामिल नहीं है। मानवीय रचना धर्म, रचना धर्मिता की अभिव्यक्ति, विच्छिन्नता का अंत और आत्मसिद्धि, आत्मसिद्धि स्वतंत्रता के मार्क्सीय संकल्पना के अनुकूल है, जबकि विचारधारा के प्रति निष्ठा मार्क्स की संकल्पना के अनुरूप नहीं है।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बार-बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि याद रखिएगा किसने स्वतंत्रता को अतिशासन का विरोधी कहा है, तो ये हैं सीले। दोस्तों सीले ने स्वतंत्रता को अतिशासन का विलोम कहा है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किस अधिकार को विधिक सामर्थ्य प्राप्त नहीं है? देखिए, नैतिक अधिकार, नागरिक अधिकार, राजनीतिक अधिकार या मौलिक अधिकार। तो सही उत्तर है नैतिक अधिकार। दोस्तों नैतिक अधिकार जो हैं, नैतिकता के अधिकार, इनको विधिक समर्थन प्राप्त नहीं है। नैतिक अधिकार व्यक्ति की नैतिक चेतना और सामाजिक स्तर पर मूल्यों के प्रभाव पर आधारित हैं। अन्य अधिकार जैसे नागरिक, राजनीतिक और मौलिक अधिकार विधि द्वारा स्थापित और संरक्षित होते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, इंपॉर्टेंट है, आप सभी जानते भी हैं इस प्रश्न का उत्तर कि अपने कर्तव्य का पालन कीजिए, अधिकार आपको स्वयं ही मिल जाएंगे, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है दोस्तों महात्मा गांधी। भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने अधिकार और कर्तव्यों में से कर्तव्यों को श्रेष्ठता दी, इसीलिए उन्होंने कहा है अपने कर्तव्यों का पालन कीजिए, अधिकार आपको स्वयं ही मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरुद्ध नहीं बल्कि एक दूसरे के पूरक हैं, ये कथन किसका है? गांधी, लास्की, ग्रीन या मिल? तो सही उत्तर है लास्की। दोस्तों लास्की का मानना है कि लिबर्टी और इक्वालिटी यानी स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के पूरक न होकर, एक दूसरे के विरोधी न होकर एक दूसरे के पूरक हैं, और लास्की ने समानता के बिना स्वतंत्रता को एकांगी और अपूर्ण माना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस एक अधिकार को विधिक सामर्थ्य प्राप्त नहीं है? तो आप जानते हैं नैतिक अधिकार को विधिक सामर्थ्य नहीं प्राप्त है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा लाक के सामाजिक समझौता सिद्धांत के अनुसार एक प्राकृतिक अधिकार नहीं है? तो आप जानते हैं लाक के अनुसार लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकार प्राकृतिक अधिकार हैं, तो इसमें धर्म का अधिकार शामिल नहीं है। प्राकृतिक अवस्था में ही मनुष्यों के अधिकार थे, उसमें जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति का अधिकार था, धार्मिक अधिकार इसमें शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन इस विचार से सहमत है स्वतंत्रता अतिशासन का विरोधी है? तो सही उत्तर ये कथन सीले का है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सा व्यक्ति स्वतंत्रता के लिए गलत है? देखिए, व्यक्ति स्वतंत्रता के लिए कौन सा कथन गलत है? सभी प्रतिबंधों का अभाव, कुछ खास प्रतिबंधों का लागू होना, कानून का शासन या सामाजिक व्यवहार के परिचालन के लिए कानून का क्रियान्वयन होना चाहिए। तो सभी प्रतिबंधों का अभाव दोस्तों ये व्यक्ति स्वतंत्रता नहीं बल्कि उच्छृंखलता में बदल जाएगी, इसलिए व्यक्ति स्वतंत्रता के लिए सभी प्रतिबंधों का अभाव जरूरी नहीं है और ये गलत है। व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए जो है जिस प्रकार बदसूरती का न होना खूबसूरती नहीं है, उसी प्रकार बंधनों का अभाव भी स्वतंत्रता नहीं है।
सभी प्रकार के प्रतिबंधों का अभाव स्वतंत्रता के स्थान पर स्वच्छंदता को बढ़ावा देगा, जो कि अराजकता के समान है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि स्वतंत्रता उस कार्य को करने की एक सकारात्मक शक्ति है जो उपयोग तथा उपभोग करने योग्य है। ये परिभाषा किसकी है या ये कथन किसका है? तो ये टी एच ग्रीन का कथन है। दोस्तों, ग्रीन को, ग्रीन स्वतंत्रता को जो है उस सकारात्मक शक्ति के रूप में मानते हैं जो उपयोग और उपभोग करने के योग्य है। और ग्रीन का कहना है कि व्यक्ति के आंतरिक विकास को जो है स्वतंत्रता के अभाव में व्यक्ति का आंतरिक यानी नैतिक विकास नहीं हो सकता है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा एक लाख के सामाजिक समझौता सिद्धांत के अनुसार प्राकृतिक अधिकार नहीं है? तो जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार प्राकृतिक अधिकार है। धर्म का अधिकार दोस्तों लाख के अनुसार प्राकृतिक अधिकार नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संरक्षात्मक भेदभाव का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो सही उत्तर है संरक्षात्मक भेदभाव का सिद्धांत समानता के विचार से संबंधित है। यानी किसी व्यक्ति को अगर जो भारतीय संविधान की बात करें तो अनुच्छेद चौदह सभी व्यक्तियों की विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण की बात करता है। यानी व्यक्ति को भारतीय राज्य क्षेत्र में विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा निम्नलिखित स्वीकार किया गया है? हम इन तथ्यों को स्वयं सिद्ध मानते हैं कि सभी व्यक्ति समान बनाए गए हैं। देखिए, तो ये कथन किसका है दोस्तों? इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किसके द्वारा ये स्वीकार किया गया है कि हम इन तथ्यों को स्वयं सिद्ध मानते हैं कि सभी व्यक्ति समान बनाए गए हैं। तो ये अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा में ये प्रश्न, ये कथन दिया गया है। यानी अमेरिकी स्वतंत्रता प्राकृतिक समानता की बात करता है और उसमें ये माना गया है कि सभी व्यक्ति समान बनाए गए हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने सकारात्मक स्वतंत्रता का प्रतिपादन किया है? मार्क्स, बेंथम, ग्रीन या मिल? तो सही उत्तर है टी एच ग्रीन। दोस्तों, टी एच ग्रीन ने सकारात्मक स्वतंत्रता का प्रतिपादन किया है। वो कहते हैं कि करने योग्य कार्यों को करने और उपयोग और उपभोग योग्य वस्तु का उपयोग करने की सकारात्मक शक्ति ही स्वतंत्रता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आनुपातिक समानता का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? तो आप जानते हैं अरस्तु के द्वारा। अरस्तु ने आनुपातिक समानता का सिद्धांत प्रतिपादित किया है। उसके अनुसार न्याय का तात्पर्य ये है समान लोगों के साथ समान व्यवहार और असमान लोगों के साथ असमान व्यवहार किया जाए।
अगले प्रश्न पर आते हैं, लिबर्टी शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से लिया गया है आपको बताना है। तो लिबर्टी शब्द लैटिन भाषा के लिबर शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है मुक्तता अथवा बंधन रहित होना। तो मुक्तता अथवा स्वतंत्रता की दशा की ओर संकेत करता है लिबर शब्द और ये लैटिन भाषा से लिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक कथन है कि अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं जिनके अभाव में सामान्यतया कोई व्यक्ति अपना सर्वोच्च विकास नहीं कर सकता है। ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है ये कथन हेराल्ड जोसेफ लास्की का है। वो कहते हैं कि अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं जिनके अभाव में सामान्यतया कोई भी व्यक्ति अपना सर्वोच्च विकास नहीं कर सकता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, अधिकारों के कानूनी सिद्धांत की वकालत करने का श्रेय किसको है? तो सही उत्तर है दोस्तों, यहाँ पर देखिए लाक, पाउंड, ऑस्टिन और ग्रोसियस में से सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑस्टिन। तो अधिकारों के कानूनी सिद्धांत की वकालत करने का श्रेय जॉन ऑस्टिन को है। और दोस्तों अधिकारों का जो कानूनी सिद्धांत है वो प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत से विपरीत है। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखिए कि अधिकार कानून की उपज है, अगर कानून नहीं है तो अधिकार भी नहीं है। और इस धारणा का प्रतिपादन सबसे पहले हॉब्स ने किया है। और कानूनी अधिकारों के सिद्धांत की वकालत या समर्थन बेंथम, ऑस्टिन, हालैंड और सालमंड ने किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कानूनी और राजनीतिक संप्रभुता के मध्य किसके द्वारा भेद किया गया था? बोदा, डायसी, ऑस्टिन या लास्की? तो सही उत्तर आप जानते हैं ए वी डायसी के द्वारा दोस्तों कानूनी और राजनीतिक संप्रभुता में भेद किया गया था। डायसी का मानना है कि विधिवेत्ता जिस संप्रभुताधारी को मान्यता देते हैं उसके पीछे एक दूसरा संप्रभुताधारी रहता है जिसके सामने कानूनी संप्रभुताधारी को झुकना पड़ता है। जैसे जब कानूनी दृष्टि से संप्रभुता संसद के हाथों में रहती है तो राजनीतिक दृष्टि से संप्रभुता का सूत्र जनसाधारण या जनता में होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लास्की ने स्वतंत्रता को किस रूप में माना है? पूर्ण स्वतंत्रता, नैतिक शक्ति, नियंत्रण का अभाव या फिर राजनीतिक शक्ति? तो सही उत्तर है लास्की ने स्वतंत्रता को नियंत्रण के अभाव के रूप में माना है और व्यक्ति के जीवन पर अनुचित प्रतिबंधों का अभाव होना चाहिए। लास्की कहते हैं कि स्वतंत्रता से मेरा अभिप्राय ये है कि उन सामाजिक परिस्थितियों के अस्तित्व पर प्रतिबंध न हो जो आधुनिक सभ्यता में मनुष्य के सुख के लिए नितांत आवश्यक है। और आप जान लीजिए कि लास्की ने आर्थिक स्वतंत्रता पर बहुत अधिक बल दिया है।
अगला प्रश्न देखिए, रिपीट कर रहा है कि संरक्षात्मक भेदभाव का विचार किससे संबंधित है? तो उत्तर है समानता के सिद्धांत से संबंधित है संरक्षात्मक भेदभाव का सिद्धांत। अगला प्रश्न सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करना है। इसमें देखिए, राजनीतिक समानता एक व्यक्ति एक मत से संबंधित है। सामाजिक समानता ये दोस्तों भेदभाव के अंत से संबंधित है। आर्थिक समानता शोषण के अंत से संबंधित है और कानूनी समानता कानून के समक्ष समानता से संबंधित है। तो तीन, चार, दो और एक आपका सही सुमेलन हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा? ऑप्शन बी तीन, चार, दो और एक आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, समानता के प्रति आग्रह ने स्वतंत्रता की आशा को व्यर्थ बना दिया है, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर लॉर्ड एक्टन। देखिए ये कथन लॉर्ड एक्टन का है, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। लॉर्ड एक्टन समानता और स्वतंत्रता को एक दूसरे का पूरक न मानकर एक दूसरे का विरोधी मानते हैं। उनका कहना है कि स्वतंत्रता और समानता परस्पर विरोधी हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत आवश्यक भाग है किसका? ऑस्टिन के संप्रभुता सिद्धांत का, सामाजिक समझौता सिद्धांत, दैवी उत्पत्ति के सिद्धांत या शक्ति सिद्धांत का? तो सही उत्तर है सामाजिक समझौता सिद्धांत का। दोस्तों आप देख सकते हैं कि प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी का एक महत्वपूर्ण भाग है और आप जान लीजिए कि हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति अपने संरक्षण के लिए जो चाहे वो कर सकता है। अगला प्रश्न है, आर्थिक स्वतंत्रता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता केवल मिथ्या है, ये कथन किसका है? देखिए, आर्थिक स्वतंत्रता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता मिथ्या है, ये कथन किसका है? तो दोस्तों यहाँ पर ये लास्की का कथन हो जाएगा और इसी से मिलता जुलता जो है जी डी एच कोल का कथन है, आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता भ्रम है। तो दोस्तों लास्की कहते हैं कि आर्थिक स्वतंत्रता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता मिथ्या है। एक भूखे नंगे व्यक्ति के लिए वोट देने, सार्वजनिक पद प्राप्त करने आदि स्वतंत्रताओं या अधिकारों का कोई महत्व नहीं होता है। अगला प्रश्न है, अधिकार इसलिए लागू किए जाते हैं क्योंकि वे अधिकार हैं और अधिकार वे इसलिए नहीं हैं क्योंकि उसे लागू किया गया है, ये कथन किससे संबंधित है? तो सही उत्तर है ये कथन प्राकृतिक अधिकार या नैसर्गिक अधिकारों के सिद्धांत से संबंधित है। अधिकारों का जो प्राकृतिक सिद्धांत है उसमें ये माना जाता है कि अधिकार इसलिए लागू किए जाते हैं क्योंकि वे अधिकार हैं, वे अधिकार इसलिए नहीं हैं कि उसे लागू किया गया है। और आप जान लीजिए कि ये प्राकृतिक या नैसर्गिक अधिकारों का सिद्धांत सबसे प्राचीन अधिकारों का सिद्धांत है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने कहा है कि अधिकतम समानता स्वतंत्रता के लिए घातक नहीं बल्कि अनिवार्य है? देखिए, लास्की, टॉनी, आर एच सोल्टाउ या फिर जी डी एच कोल। तो सही उत्तर है टॉनी। आर एच टॉनी का कहना है कि अधिकतम समानता स्वतंत्रता के लिए घातक नहीं बल्कि जरूरी है। स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के पूरक हैं। और दोस्तों, कई ऐसे विचारक हैं जो स्वतंत्रता और समानता को एक दूसरे का पूरक मानते हैं। इसके समर्थकों में R S Tawney, Laski, Green, Rousseau और मैकफरसन आदि विद्वान आते हैं। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि स्वतंत्रता एक सकारात्मक वस्तु है, यह मात्र प्रतिबंधों का अभाव नहीं है? देखिए, लास्की, मैकाइवर, ग्रीन और बोंदा। तो सही उत्तर है ग्रीन। दोस्तों, ग्रीन का कहना है कि स्वतंत्रता एक सकारात्मक वस्तु है, ये मात्र प्रतिबंधों का या हस्तक्षेप का अभाव मात्र नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, समानता का अर्थ ये है कि सभी व्यक्तियों के लिए पर्याप्त अवसर प्राप्त होने चाहिए, ये कथन किसका है? तो ये लास्की का कथन है। लास्की समानता को कहते हैं कि सभी व्यक्तियों के लिए पर्याप्त अवसर ही समानता है। लास्की ने स्वतंत्रता और समानता को एक सिक्के के दो पहलू के रूप में परिभाषित किया है और लास्की का ही कहना है कि समानता मूल रूप से समानीकरण की प्रक्रिया है, यानी प्रोसेस ऑफ इक्वलिटी या समतलीकरण की प्रक्रिया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने प्राकृतिक अधिकारों की अवधारणा को अस्वीकार किया है? हाब्स, लाक, रूसो और बेंथम। तो सही उत्तर हो जाएगा बेंथम ने। दोस्तों, बेंथम ने प्राकृतिक अधिकारों की अवधारणा को जो है उसको कल्पना और कल्पनाशील और बकवास माना है और उसने प्राकृतिक अधिकारों को अलंकारिक बकवास की संज्ञा दी है। अधिकार विधि द्वारा सृजित हैं, जिसे ऑस्टिन द्वारा और अधिक स्पष्ट रूप से व्याख्यायित किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजनीतिक समानता कभी भी यथार्थ नहीं बन सकती जब तक कि उसे वास्तविक आर्थिक समानता का साथ न हो, ये कथन किसका है? टोनी, मैकाइवर, बिलोबी या लास्की। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, लास्की। दोस्तों, राजनीतिक समानता कभी भी यथार्थ नहीं हो सकती जब तक कि उसे वास्तविक आर्थिक समानता का साथ न हो, ये कथन लास्की का है। और इस संबंध में जी डी एच कोल का कथन है कि आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक स्वतंत्रता कपोल कल्पना है या एक मिथक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए ये किसका विचार है कि स्वतंत्रता अपने आप में कलह कर सकती है? देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, स्वतंत्रता अपने आप में कलह कर सकती है, ये विचार किसका है? लास्की, पॉपर, सीले या बार्कर? तो सही उत्तर है बार्कर। दोस्तों, विधि और स्वतंत्रता में पारस्परिक संबंध पर विचार करते हुए बार्कर ने कहा है कि यदि विधि और स्वतंत्रता में संघर्ष नहीं होगा तो स्वतंत्रता अपने आप से ही संघर्ष करने लगेगी।
अगला प्रश्न है, आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता केवल एक मिथ्या है या कपोल कल्पना है, ये कथन किसका है? तो ये है जी डी एच कोल का। दोस्तों, कोल का कहना है कि आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता केवल कपोल कल्पना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ईश्वर जिसने हमें जीवन दिया है उसी समय हमें स्वतंत्रता भी दी है, ये किसका कथन है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? जेफरसन का। अमेरिकी राष्ट्रपति जेफरसन ने कहा है कि ईश्वर जिसने हमें जीवन दिया है उसी समय उसने हमें स्वतंत्रता भी दी थी। अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार-बार परीक्षाओं में पूछा भी जाता है कि अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं जिनके अभाव में सामान्यतया कोई भी व्यक्ति अपना सर्वोच्च विकास नहीं कर सकता है, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर ये कथन दोस्तों लास्की का है। याद रखिएगा, लास्की कहते हैं कि अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं जिनके अभाव में सामान्यतया कोई भी व्यक्ति अपना सर्वोच्च विकास नहीं कर सकता है। इस वीडियो का आखिरी प्रश्न यानी स्वतंत्रता, समानता और अधिकार से संबंधित प्रश्नों का जो आखिरी क्वेश्चन है, अधिकारों के कानूनी सिद्धांत की वकालत करने का श्रेय किसे दिया जाता है? ऑप्शन देखिए, लॉक को, ऑस्टिन को, पाउंड को या ग्रोशियस को। तो सही उत्तर है ऑस्टिन को। दोस्तों, अधिकारों का जो कानूनी या वैधानिक सिद्धांत है इसके प्रमुख समर्थक जॉन ऑस्टिन हैं और इस सिद्धांत के अनुसार समस्त अधिकार कानून द्वारा सृजित हैं। प्राकृतिक अधिकार, दैवी अधिकार सही अर्थों में कानून नहीं है क्योंकि इन्हें किसी संप्रभुता संपन्न व्यक्ति ने नहीं बनाया है। ऑस्टिन के अनुसार संप्रभु का आदेश ही कानून है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑस्टिन कहते हैं संप्रभु का आदेश ही कानून होता है और अधिकारों के कानूनी सिद्धांत के प्रमुख समर्थक हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें आपने स्वतंत्रता, समानता और अधिकार जो कि राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत महत्वपूर्ण टॉपिक है उससे संबंधित प्रश्नों को कवर किया। प्रश्नों को हल करते समय उसकी हमने व्याख्या भी की है ताकि आप आसानी से उन प्रश्नों को समझ जाएं और कुछ अन्य तथ्य जो आपके लिए या परीक्षाओं के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं उनको भी आप जान पाएँ। तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आपसे जो है एक सुझाव है, इसमें हम कमेंट बॉक्स में आपके सुझाव आमंत्रित कर रहे हैं कि नागरिक शास्त्र यानी civics और पॉलिटिकल साइंस के जो ये महत्वपूर्ण प्रश्नों की रिवीजन श्रृंखला चलाई जा रही है ये आपके लिए कितना कारगर हो रही है, इसके बारे में हमें बताइएगा। इसमें आप क्या संशोधन और परिवर्तन चाहते हैं उसके बारे में भी बताइएगा। आपके सुझाव आमंत्रित हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।